आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
ताजनगरी में पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा जनता को भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी के खिलाफ जागरूक करने के उद्देश्य से सतर्कता जागरूकता सप्ताह की शुरुआत की गई। ये सप्ताह 27 अक्टूबर से 2 नवंबर तक चलेगा, जिसको लेकर गुरुवार को पीएनबी कार्यालय से संजय प्लेस क्षेत्र तक पीएनबी के अधिकारियों कर्मचारियों द्वारा एक पैदल यात्रा निकाली गई।
ताजनगरी में पंजाब नेशनल बैंक के अंचल कार्यालय, मंडल कार्यालय और आंचलिक लेखा परीक्षक कार्यालय के द्वारा जनता को भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी के खिलाफ जागरूक करने के उद्देश्य से सतर्कता जागरूकता सप्ताह की शुरुआत की गई। ये जागरूकता सप्ताह 27 अक्टूबर से 2 नवंबर तक चलेगा, जिसको लेकर गुरुवार को पीएनबी कार्यालय से संजय प्लेस क्षेत्र तक पीएनबी के अधिकारियों कर्मचारियों द्वारा एक पैदल यात्रा निकाली गई।
आज सतर्कता दिवस के ये जो सप्ताह चल रहा है विजिलेंस अवेयरनेस वीक, इसको जागरूकता के लिए हम लोग मॉर्निंग वॉक के लिए जा रहे हैं, वॉकाथन जिसे कहते हैं, वो हम लोग अभी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं।
कितनी दूरी आप लोग तय करेंगे और वापसी कैसे होगी?
करीब एक किलोमीटर के आसपास की दूरी है। हम लोग यहाँ से बाएं की तरफ जाएंगे, फिर घूमते हुए रोड पे ही हम लोग इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं।
क्या मैसेज देना चाहते हैं?
ये जो विजिलेंस है एक तरह से ये लाइफ का एक पार्ट होना चाहिए। ये सिर्फ नहीं कि एक सप्ताह में हम इसे सेलिब्रेट करें, ये पूरे ज़िंदगी का हमारा पार्ट होना चाहिए कि ना हम रिश्वत लेंगे, ना हम रिश्वत देंगे, ना हम कोशिश भी ये रहेगी कि हम किसी को रिश्वत लेने भी ना दें। जो विसल ब्लोअर पॉलिसी होती है जो गवर्नमेंट की है, उस पर हम अमल करें।
बता दें कि पीएनबी के अधिकारियों कर्मचारियों ने पैदल यात्रा के दौरान Covid19 के प्रोटोकॉल का पालन करते हुए सामाजिक दूरी के साथ मास्क का प्रयोग किया। एमजी रोड और संजय प्लेस क्षेत्र में भ्रमण किया। इस दौरान उन्होंने राहगीरों को मास्क और सैनिटाइजर भी वितरित किए।
पंजाब नेशनल बैंक द्वारा 27 अक्टूबर से लेकर के 2 नवंबर तक विजिलेंस अवेयरनेस वीक का आयोजन किया जा रहा है। उसी कड़ी में आज 29 अक्टूबर को हम लोग एक वॉकथन का आयोजन कर रहे हैं, जिसमें हमारे सभी कर्मचारी या मंडल कार्यालय परिसर से संजय कॉम्प्लेक्स होते हुए एक किलोमीटर की पदयात्रा करेंगे। और इसका मकसद है कि लोगों को विजिलेंस के प्रति जागरूक करना कि समाज में भ्रष्टाचार एक बहुत बड़ी समस्या है, इससे मुक्ति दिलाना है और लोग जागरूक रहें कि ना कहीं पे भ्रष्टाचार होने देंगे और उसके विरुद्ध अपनी आवाज़ उठाएंगे।
पीएनबी के अधिकारियों का मानना है कि अगर देश को संपन्न और समृद्ध बनाना है तो भ्रष्टाचार को खत्म करना होगा, रिश्वतखोरी को खत्म करना होगा। सतर्कता जागरूकता सप्ताह के दौरान पीएनबी के कर्मचारियों और अधिकारियों ने शपथ ली कि वो न तो खुद रिश्वत लेंगे और न ही किसी को लेने देंगे। सी न्यूज़ के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।